तो आप लोगों का TheBooksClub में स्वागत है। मित्रों, आज हम आपके लिए घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हैं। कोशिश ये करेंगे कि इन सारे क्वेश्चनों को इसी वीडियो में याद कर लिया जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 में कुल कितने अध्याय और धाराएं हैं? हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 में कुल कितने अध्याय और धाराएं हैं? हमारा पहला ऑप्शन है 5 अध्याय 37 धाराएं, दूसरा ऑप्शन है हमारा 6 अध्याय 38 धाराएं, और तीसरा है हमारा 7 अध्याय और 40 धाराएं, और चौथा है हमारा 4 अध्याय और 35 धाराएं। तो इसमें जो हमारा पहला आंसर है 5 अध्याय और 37 धाराएं हैं। तो घरेलू हिंसा से संबंधित संरक्षण अधिनियम में कुल कितने अध्याय और धाराएं हैं? तो 5 अध्याय हैं और 37 धाराएं हैं। टॉप मोस्ट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। दूसरा हमारा क्वेश्चन है कि घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 का विस्तार कहाँ तक है? नंबर दूसरा क्या है? घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 का विस्तार कहाँ तक है? तो पहला ऑप्शन है इसका विस्तार केंद्र शासित राज्यों को छोड़कर समस्त भारत पर है। दूसरा है इसका विस्तार जम्मू कश्मीर राज्य के सिवाय समस्त भारत पर है। तीसरा इसका, आ, तीसरा है इसका विस्तार संपूर्ण भारत पर है। और चौथा है इसका विस्तार जम्मू कश्मीर, नागालैंड और असम राज्य के सिवाय समस्त भारत पर है। तो इसका तीसरा आंसर होगा कि इसका विस्तार संपूर्ण भारत में है। अगर 5 अगस्त के पहले जब जम्मू कश्मीर, अ, अ, जो है केंद्र शासित प्रदेश नहीं बना था, तब इसका दूसरा आंसर था कि ये जम्मू कश्मीर राज्य के सिवाय समस्त भारत पर है। लेकिन चूंकि अब ये केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, इसलिए इसका विस्तार संपूर्ण भारत में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन है घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की किस धारा के अधीन अपील के बारे में प्रधान है? घरेलू हिंसा से महिलाओं के संरक्षण अधिनियम 2005 की किस धारा के अधीन अपील के बारे में प्रधान है? तो धारा 29 के थ्रू जो है अपील के बारे में बताया गया है। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की किस धारा के अधीन है? धारा 29 के अधीन, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा क्या है। चौथा क्वेश्चन है हमारा घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 कब पारित हुआ था? तो इसका आंसर देख लेते हैं। 13 सितंबर 2005 को घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 जो है पारित हुआ था 13 सितंबर 2005 को। कब पारित हुआ था? 13 सितंबर 2005 को घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा 12 के अंतर्गत कौन आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकता है? घरेलू हिंसा से संबंधित कौन आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकता है? नंबर फर्स्ट है व्यथित व्यक्ति, सेकंड है संरक्षण अधिकारी, नंबर थर्ड है व्यथित व्यक्ति के निमित्त कोई भी अन्य व्यक्ति, और नंबर फोर है उपरोक्त सभी। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा उपरोक्त सभी। यदि किसी भी इसमें जो है व्यथित व्यक्ति भी कर सकता है, संरक्षण अधिकारी भी कर सकता है, व्यथित व्यक्ति के निमित्त कोई भी अन्य व्यक्ति कर सकता है, उपरोक्त सभी। तो घरेलू हिंसा से महिलाओं के संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा 12 के अंतर्गत कौन आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकता है? उपरोक्त सभी प्रस्तुत कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 की कौन सी धारा के अंतर्गत घरेलू हिंसा को परिभाषित किया गया है? तो इसका जो आंसर है धारा तीन के तहत जो है घरेलू हिंसा को परिभाषित किया गया है। हमारा क्वेश्चन क्या है? घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 की कौन सी धारा के अंतर्गत घरेलू हिंसा को परिभाषित किया गया है? तो धारा तीन के तहत घरेलू हिंसा को परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस अधिनियम की धारा सात के अंतर्गत व्यथित व्यक्ति के अलावा कौन सा व्यक्ति चिकित्सा प्रभारी व्यक्ति को व्यथित व्यक्ति को चिकित्सा उपलब्ध कराने हेतु तो अनुरोध कर सकता है? नंबर फर्स्ट है संरक्षण अधिकारी और या सेवा प्रदाता या मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट और या सेशन न्यायाधीश, जिला मजिस्ट्रेट या उपखंड मजिस्ट्रेट, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो है पहला आंसर होगा कि जो संरक्षण अधिकारी है और या सेवा प्रदाता है, ये क्या कर सकता है? ये चिकित्सा उपलब्ध कराने हेतु तो अनुरोध कर सकता है। इस अधिनियम की धारा सात के अंतर्गत व्यथित व्यक्ति के अलावा कौन सा व्यक्ति चिकित्सा प्रभारी व्यक्ति को व्यथित व्यक्ति को चिकित्सा उपलब्ध कराने हेतु तो अनुरोध कर सकता है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट संरक्षण अधिकारी और सेवा प्रदाता जो है आ, कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्र सरकार और प्रत्येक राज्य सरकार घरेलू हिंसा पर अंकुश लगाने हेतु तो क्या उपाय करेगी? नंबर फर्स्ट है सार्वजनिक मीडिया द्वारा व्यापक प्रचार कराएगी। दूसरा है न्यायिक अधिकारियों और पुलिस अधिकारियों को प्रशिक्षित करेगी। तीसरा है विधि, गृह, स्वास्थ्य और मानव संसाधन मंत्रालय विभाग के बीच समन्वय बनाएगी। उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर क्या होगा? उपरोक्त सभी। हमारा क्वेश्चन क्या था? केंद्र सरकार और राज्य सरकार घरेलू हिंसा पर अंकुश लगाने हेतु तो क्या उपाय करेगी? नंबर फर्स्ट, सार्वजनिक मीडिया द्वारा व्यापक प्रचार कराएगी, न्यायिक अधिकारियों और पुलिस अधिकारियों को प्रशिक्षित कराएगी, विधि, गृह, स्वास्थ्य स्वास्थ्य और मानव संसाधन मंत्रालय विभाग के बीच समन्वय बनाएगी। उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस अधिनियम के कौन से प्रावधान के अधीन सेवा प्रदाता के रूप में राज्य सरकार के साथ पंजीकरण कराया जा सकता है? तो इसका आंसर होगा धारा 10। धारा 10 के द्वारा जो है राज्य सरकार के साथ पंजीकरण कराया जा सकता है। इस अधिनियम के कौन से प्रावधान के अधीन सेवा प्रदाता के रूप में राज्य सरकार के साथ पंजीकरण कराया जा सकता है? तो धारा 10 के द्वारा। आंसर जो है इसका सी होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, संरक्षण अधिकारियों की नियुक्ति इस अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत की जाती है? तो यह धारा 8 के थ्रू जो है संरक्षण अधिकारियों की नियुक्ति इस अधिनियम की धारा के अंतर्गत किया जाता है। धारा 8 के थ्रू जो है संरक्षण अधिकारियों की नियुक्ति इस अधिनियम की धारा के अंतर्गत किया जाता है। चलिए सारे क्वेश्चनों को एक बार रिपीट कर लेते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन था, घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 में कुल कितने अध्याय और धारा हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है, 5 अध्याय और 37 धाराएं। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 का विस्तार कहाँ पर है? तो संपूर्ण भारत में है। इसका आंसर नंबर थर्ड, इसका विस्तार संपूर्ण भारत पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की किस धारा के अधीन अपील के बारे में प्रधान है प्रावधान है? तो धारा 29 के थ्रू जो है घरेलू हिंसा से महिलाओं के संरक्षण अधिनियम 2005 के धारा 29 के अधीन अपील का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 कब पारित हुआ था? 13 सितंबर 2005 को पारित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 की धारा 12 के अंतर्गत कौन आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकता है? तो व्यथित व्यक्ति भी कर सकता है, संरक्षण अधिकारी भी, व्यथित व्यक्ति के नामित कोई भी अन्य व्यक्ति, उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, घरेलू हिंसा से स्त्री का संरक्षण अधिनियम 2005 की कौन सी धारा के अंतर्गत घरेलू हिंसा को परिभाषित किया गया है? तो धारा तीन के थ्रू जो है घरेलू हिंसा को परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस अधिनियम की धारा सात के अंतर्गत व्यथित व्यक्ति के अलावा कौन सा व्यक्ति चिकित्सा प्रभारी व्यक्ति को व्यथित व्यक्ति को चिकित्सा उपलब्ध कराने के लिए अनुरोध कर सकता है? तो संरक्षण अधिकारी और यह सेवा प्रदाता जो है अनुरोध कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्र सरकार प्रत्येक राज्य सरकार घरेलू हिंसा पर अंकुश लगाने हेतु क्या उपाय करेगी? नंबर फर्स्ट, सार्वजनिक मीडिया द्वारा व्यापक प्रचार कराएगी, न्यायिक अधिकारियों और पुलिस अधिकारियों को प्रशिक्षित करेगी, विधि, गृह, स्वास्थ्य और मानव संसाधन मंत्रालय विभाग के बीच समन्वय बनाएगी, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर उपयुक्त सभी फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इस अधिनियम के कौन से प्रावधान के अधीन सेवा प्रदाता के रूप में राज्य सरकार के साथ पंजीकरण कराया जा सकता है? तो धारा 10 के थ्रू जो है राज्य सरकार से पंजीकरण कराया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। संरक्षण अधिकारियों की नियुक्ति इस अधिनियम की कौन सी धारा के अंतर्गत की जाती है? तो धारा आठ के थ्रू जो है इसके अधिकारियों की नियुक्ति की जाती है। मित्रों, ये मात्र दस क्वेश्चन थे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और Subscribe करना मत भूलिएगा। और अगर वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो इससे रिलेटेड एक और इसका बी पार्ट बनाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।